साई कॉलेज के सभी BCA, BBA, BCom, BSc और बीए इन सभी कोर्सेज के FIRST SEMESTER के स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। आप सभी को ये जिज्ञासा होगी कि INTERNAL MARKS किस प्रकार से आपको दिए जाएंगे। तो जो भी BCA, BBA, BCom, BSc और बीए FIRST SEMESTER के स्टूडेंट्स हैं 2024-25 के इस सेशन के, वो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। इस वीडियो के एंड में आप समझ जाएंगे कि आपको INTERNAL MARKS किस प्रकार से दिए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, एनईपी 2020 के हिसाब से हर सब्जेक्ट में 30% INTERNAL MARKS दिए जाने हैं। एनईपी 2020 के हिसाब से 30% INTERNAL MARKS का जो ब्रेकअप है वो है असाइनमेंट के 10% नंबर और इंटरनल टेस्ट के 20% नंबर। अब हम दोनों को एक एक करके समझते हैं, असाइनमेंट और इंटरनल टेस्ट। तो असाइनमेंट जिसके 10% नंबर आपके टोटल 30% इंटरनल में जुड़ेंगे, उसके लिए आपको एक असाइनमेंट दिया जाएगा हर सब्जेक्ट में। वो असाइनमेंट 10% अंक, 10% मार्क्स के वेटेज का होगा और वो आपको बहुत जल्द आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स में, क्लास के व्हाट्सएप ग्रुप्स में मिल जाएगा। और उस असाइनमेंट को सभी को जमा करना है 20 अक्टूबर 2024 से पहले, 20 अक्टूबर 2024 से पहले आप उस असाइनमेंट को जमा करेंगे। यहाँ ये क्लैरिफाई कर दें कि हर सब्जेक्ट का असाइनमेंट अलग-अलग बनेगा। आप हर सब्जेक्ट के असाइनमेंट के लिए अलग-अलग पेपर्स को स्टेपल करके यूज करेंगे। आप कॉलेज कॉपी के पेपर्स या वाइट पेपर्स को यूज कर सकते हैं। और फ्रंट पेज में, असाइनमेंट के पहले पेज में क्लियरली आपका नाम लिखा होना चाहिए, किस क्लास के आप हैं और FIRST SEMESTER क्लियरली आप अंकित करेंगे उसमें। फर्स्ट पेज का एक फॉर्मेट भी हम भेज देंगे आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स में, ताकि आप उसके हिसाब से अपनी डिटेल्स फर्स्ट पेज में अंकित करें और उसके बाद उस सब्जेक्ट का असाइनमेंट उन पेजेस में स्टेपल करके 20 अक्टूबर से पहले जमा करें। हर सब्जेक्ट का अलग-अलग असाइनमेंट मिलेगा, यहाँ ये जानना जरूरी है। नेक्स्ट हम आते हैं इंटरनल टेस्ट। तो इंटरनल टेस्ट जिसके 20% मार्क्स होंगे, तो इसको थोड़ा समझिएगा। आपके दो इंटरनल टेस्ट कंडक्ट किए जाएंगे। ये इंटरनल टेस्ट आपके जो यूनिट टेस्ट हो रहे हैं उसके अलावा रहेंगे। ये दो इंटरनल टेस्ट महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनके बेसिस पे आपको 20% INTERNAL MARKS मिलेंगे।
दो इंटरनल टेस्ट जो कंडक्ट किए जाएंगे, इनका नाम रहेगा इंटरनल टेस्ट वन और इंटरनल टेस्ट टू। और इन ये इंटरनल टेस्ट सभी सब्जेक्ट्स के लिए दो बार कंडक्ट करेंगे। यानी अगर मान लीजिए आपके छह सब्जेक्ट्स हैं तो पहले इंटरनल टेस्ट संभवतः अक्टूबर के महीने में कंडक्ट किए जाएंगे सभी सब्जेक्ट्स के लिए, और सिमिलरली दूसरा इंटरनल टेस्ट हो सकता है नवंबर के महीने में हम कंडक्ट करें। अक्टूबर और नवंबर इन दो महीनों में हम कंडक्ट करेंगे आपके इंटरनल टेस्ट्स। उसकी डेट शीट आपको पहले ही आपके व्हाट्सएप ग्रुप से मिल जाएगी। ये मैं अप्रोक्सीमेट डेट्स बता रहा हूं, हो सकता है सितंबर एंड में पहला इंटरनल टेस्ट हो और अक्टूबर एंड में दूसरा हो, या अक्टूबर फर्स्ट वीक में पहला हो और नवंबर फर्स्ट वीक में दूसरा हो। तो ये इंटरनल टेस्ट हर सब्जेक्ट के लिए कंडक्ट होगा दो बार, और दोनों टेस्ट में से जिसमें आपको ज्यादा अंक मिलेंगे, यानी मान लीजिए आपके छह पेपर हैं, आपने छह पेपर पहले टेस्ट में दिए, छह पेपर दोबारा दूसरे टेस्ट में दिए, दोनों इंटरनल टेस्ट में जिसमें आपको हाईएस्ट मार्क्स मिलेंगे हर सब्जेक्ट में, उन मार्क्स को कैलकुलेट किया जाएगा। यहाँ ये ऐसा हो सकता है कि किसी स्टूडेंट को सब्जेक्ट वन में फर्स्ट टेस्ट में ज्यादा मिले और सेकंड टेस्ट में सब्जेक्ट वन में कम मिले, तो फर्स्ट टेस्ट के पहले सब्जेक्ट के अंक लिए जाएंगे। ऐसा हो सकता है किसी स्टूडेंट को सब्जेक्ट टू के सेकंड इंटरनल टेस्ट में हाई ज़्यादा नंबर मिले हों, फर्स्ट इंटरनल टेस्ट में सेकंड पेपर में उनको कम नंबर मिले हों, तो सेकंड इंटरनल टेस्ट के सेकंड सब्जेक्ट के मार्क्स लिए जाएंगे। इस प्रकार से आपको दो बार चांस मिलेगा हर सब्जेक्ट के इंटरनल टेस्ट देने के लिए, और दोनों में से अधिकतम जो अंक प्राप्त करेंगे आप हर सब्जेक्ट में वो कंसिडर किए जाएंगे। <clears throat> यहाँ ये बताना जरूरी है कि इंटरनल टेस्ट में पार्टिसिपेट करना सबके लिए कंपलसरी है, असाइनमेंट देना सबके लिए कंपलसरी है। दोनों चीजें असाइनमेंट और इंटरनल टेस्ट यदि स्टूडेंट रेगुलर स्टूडेंट है तो उसको देना अनिवार्य होगा। यहाँ ये भी जानना जरूरी है कि इंटरनल टेस्ट वन और इंटरनल टेस्ट टू, अगर इन दो टेस्ट में से कोई स्टूडेंट एक टेस्ट को नहीं देता, यानी इंटरनल टेस्ट वन में एब्सेंट है और इंटरनल टेस्ट टू में है, सिर्फ प्रेजेंट रहा है, तो जो उसको इंटरनल टेस्ट टू में मिलेंगे मार्क्स वही कंसिडर किए जाएंगे। तो यदि आप दोनों टेस्ट देंगे तभी आप हाईएस्ट मार्क्स यानी फर्स्ट टेस्ट और सेकंड टेस्ट दो अटेम्प्ट मिल रहे हैं आपको, उसमें आप अधिक दोनों में से अधिक टेस्ट में जो नंबर मिले हैं उसका आप लाभ ले सकेंगे। इसीलिए हमारा ये सुझाव है कि आप दोनों इंटरनल टेस्ट अवश्य दें। Thank you.